नमस्कार दोस्तों, Stock Queries के एक और वीडियो में मैं आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों आज बात करते हैं ज्वेलरी और गोल्ड के बिजनेस से जुड़ी हुई एक ऐसी कंपनी की जो हालिया लिस्टेड हुई है और अपने आप एक बहुत मशहूर नाम है दोस्तों, इंडिया में बहुत मशहूर नाम है। जी हाँ दोस्तों, मैं Kalyan jewellers की बात कर रहा हूँ। ठीक है, ये उनके ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके आया हूँ मैं। Kalyan jewellers हालिया लिस्टेड कंपनी है, बहुत ज़्यादा दिन लिस्टेड नहीं हुआ। इस फील्ड की सबसे बड़ी लिस्टेड कंपनी जो है दोस्तों वो है हमारी टाइटन। और टाइटन कितना बड़ा मल्टी बैगर कंपनी है इसको मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। मेरे ख्याल से शायद ही इंडिया में ऐसा कोई बंदा होगा जो शेयर मार्केट में काम करता होगा, चाहे इन्वेस्टिंग करे या ट्रेडिंग करे, और टाइटन के बारे में ना जानता होगा। राकेश झुंझुनवाला को राकेश झुंझुनवाला बनाने में सबसे बड़ा हाथ जो है टाइटन कंपनी के शेयर का है। इंडिया में एक चीज़ जानिए आप, या वर्ल्ड में जब भी कोई क्राइसिस आएगी गोल्ड की डिमांड कभी भी कम नहीं होने वाली है। गोल्ड की डिमांड हमेशा ही बढ़ेगी और आज के डेट में भी गोल्ड 90% इंडियन लोगों का सबसे सेफ जो है इन्वेस्टमेंट माना जाता है। मैं उम्मीद करता हूं आप मेरी बात से एग्री करेंगे कि आज भी इंडिया में 90% लोग गोल्ड में ही सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं। वो अलग बात है कि गोल्ड कछुए के चाल से चलेगा, लेकिन कभी आपको नुकसान नहीं देता है गोल्ड। ठीक है, आप खुद अगर हैं तो आप 10 साल पहले गोल्ड का प्राइस का चेक कीजिए और आज के डेट में गोल्ड का प्राइस का चेक कीजिए। गोल्ड में इन्वेस्टमेंट का दूसरा तरीका ये भी होता है कि गोल्ड की ज्वेलरी में इन्वेस्ट करें, ताकि आपके घर की लेडीज़, चाहे जो भी हो, चाहे माँ हो, बहन हो, भाई हो, बहन हो, बीबी हो या आपकी बेटी हो, पतो हो, जो भी हो, बहू हो आपकी, वो ज्वेलरी का भी इस्तेमाल कर सके। इंडिया में कोई ऐसा फेस्टिवल नहीं है, कोई ऐसा गिफ्ट नहीं है जो बगैर ज्वेलरी और गोल्ड से जुड़े हुए चीज़ों को बगैर पूरा होता हो। तो गोल्ड का बिजनेस एक ऐसा है कि गोल्ड के बिजनेस में काम करने वाली जो भी कंपनियां हैं, ज्वेलरी के बिजनेस में काम करने वाली जो भी कंपनियां हैं, उनके शेयर में हमेशा ही आपको अच्छा रिटर्न मिलने की एक पॉसिबिलिटी रहती है। ठीक है दोस्तों, आप 100 रुपया लेकर, 200 रुपया, 500 रुपया लेकर तो गोल्ड खरीदने तो नहीं जाओगे, लेकिन ऐसी अपॉर्चुनिटी है कि आप गोल्ड के बिजनेस में काम करने वाली कंपनियों के शेयर में आप इन्वेस्ट कर सके दोस्तों। यहाँ दोस्तों मैं Kalyan jewellers की बारे में बात कर रहा हूँ और मैं आपको इनके चार्ट पे लेकर चल रहा हूँ। ठीक है, आप देख लें एक बार चार्ट में किस तरह से प्राइस का मूवमेंट वगैरह है ताकि आप समझ सकें। दोस्तों प्राइस को समझने के लिए हमने मूविंग एवरेजेस लगा के रखा हुआ है। ये जो ग्रीन वाला ये 200 डेज का मूविंग एवरेज है दोस्तों, और येलो वाला जो है ये 100 डेज का है, और रेड वाला, सॉरी येलो वाला जो है 150 डेज का है और रेड वाला जो है ये 100 डेज का है। ये तीनों लॉन्ग डिस्टेंस की मूविंग एवरेजेस मानी जाती है। प्राइस क्वेश्चन को समझने के लिए हमने RSI लगा के रखा हुआ है। आप देखेंगे तो करंट RSI का जो है 50 के ऊपर है और प्राइस ऑल टाइम हाई लगाने के बाद, यानी कि 135 रुपया का लगाने के बाद एट प्रेजेंट 119 रुपया के पास में सपोर्ट ले रहा है। ये जब जब यहाँ पर देखिए आप, ये जैसे 100 के आसपास में आता है प्राइस यहाँ से रिवर्स कर जाता है 100 मूविंग के एवरेजेस के आसपास में। और मैं थोड़ा सा और आपको छोटा करके दिखाना चाहूँ कि ये लिस्ट कब हुआ था। ये देखिए, ये लिस्ट हुआ है 31 मार्च 2021 को, ये लिस्ट हुआ है 78 के प्राइस पे, और उसके बाद से इसके अंदर कॉन्स्टेंटली ही अपसाइड मोमेंट, थोड़ा दिनों के लिए एक डाउन साइड देखा, इसने अपना लो बनाया इस जगह पे, आप इसको बोल सकते हैं कि ट्रिपल बॉटम भी बनाया एक जगह, दो जगह और ये तीन जगह। एक बार जैसे ही इसने प्राइस को कवर किया फिर से वापस इसने अपसाइड मोमेंट ही जनरेट करते रहा, ना कि डाउन साइड में आया। निसंदेह एक अच्छी प्राइस जोन है। अगर 100 मूविंग डे के एवरेज या 200 डे के एवरेज के बीच में ये प्राइस मिले तो निसंदेह ये बहुत बेहतरीन प्राइस मिलेगा आपको इसमें इन्वेस्ट करने के लिए। और गोल्ड से जुड़ी हुई बिजनेस है तो आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए प्ले करने के लिए आप सेलेक्ट कर सकते हैं। टाइटन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा चल चुका है, टाइटन में और ज़्यादा आपको चलने की उतनी ज़्यादा नहीं पोटेंशियल है जितना कि Kalyan jewellers में पोटेंशियल है दोस्तों। ठीक है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि टाइटन खराब हो गया, लेकिन जो अपॉर्चुनिटी Kalyan jewellers दे सकता है उस तरह की टाइटन का आप नहीं दे सकता है। अब एक बड़ा आदमी जैसे विराट कोहली, पहले से क्रिकेटर हैं विराट कोहली, बहुत बड़े नाम है, आगे चलकर विराट कोहली कौन बनेगा या रोहित शर्मा कौन बनेगा? जैसे अभी आपने देखा कि नए क्रिकेटर आकर डबल डबल सेंचुरी मार रहे हैं, तो उनके अंदर पोटेंशियल है कि उनके रिकॉर्ड को तोड़ने वाला भी आगे कोई मिल सकता है। सचिन तेंदुलकर और कितना है या रोहित शर्मा और कितना ज़्यादा बड़े क्रिकेटर बनेंगे लोग। उसी तरह से अब Kalyan jewellers के अंदर एक पोटेंशियल है कि ये भी नेक्स्ट टाइटन बन जाए। ठीक है, टाइटन तो ऑलरेडी टाइटन है दोस्तों, तो इसे स्टॉक में आप लॉन्ग टर्म करने के लिए आप इन प्राइसों पे खरीदारी कर सकते हैं। जब भी खरीदारी करें 10 साल 15 साल का टाइम फ्रेम लेकर चले और यकीन करें कि आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सकता है। अभी जैसे एट प्रेजेंट जो है 119 पे है, आप 1000 रुपया भी इन्वेस्ट करके जा सकते हैं, 10,000 का भी इन्वेस्ट करके जा सकते हैं। लेकिन 10,000 का गोल्ड खरीदने जाएंगे तो शायद आपको मुश्किल हो मिलने के लिए। कितना ग्राम गोल्ड मिलेगा, कहाँ रखिएगा, घर पे रखिएगा, कहाँ रखिएगा, बैंक के लॉकर में रखिएगा। लेकिन उससे अच्छा है कि 10,000 का हम गोल्ड ज्वेलरी में हम काम करने वाली कंपनियों में इन्वेस्ट करके छोड़ दें, आने वाले वक्त में और ज़्यादा रिटर्न दे सकता है वो आपको। चीज़ों को आप समझेंगे, चीज़ों को विजुअलाइज करेंगे, पॉसिबिलिटी उसमें, अपॉर्चुनिटी उसमें खोजने को सर्च करेंगे तो अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। ये बेहतरीन प्राइस जोन है आपको इन्वेस्टमेंट के लिए। ठीक है दोस्तों, अब मैं एक झलक आपको इसके फंडामेंटल पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा। फंडामेंटल कोई बहुत ज़्यादा <clears throat> नहीं दिन का है क्योंकि करंट आपको हालिया लिस्टेड कंपनी है। मैं आपको एक बार बस इसके प्रॉफिट ग्रो का मैं दिखाना चाहूँगा क्वार्टरली। हाँ, यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये देख रहे हैं नेट प्रॉफिट जब देखिए इनका तो बीच में इनका दो बार माइनस में दिखाई देगा, 140 करोड़, 5 करोड़, 142 करोड़, -6 करोड़, और वहाँ से मार्च 2020 से इन्होंने मार्च 2021 से माइनस में आकर सीधा प्लस में आया 224 करोड़, और अभी इस क्वार्टर में 420 करोड़ का ये प्रॉफिट जनरेट कर चुके हैं। देख रहे हैं किस तरह से प्रॉफिट में इनकी बढ़ोतरी है, इसलिए शेयर में एक दाम में भी इसी तरह बढ़ी। इस तरह की कंपनियां फ्यूचर के लिए मल्टी बैगर कंपनियां प्रूफ होती हैं दोस्तों। तो ये वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और इन्वेस्ट करने से पहले आप अपना भी एक रिसर्च खुद कर लें, उसके बाद ही इन्वेस्ट करें। Thank you दोस्तों, शुभ।